राम राम भाई और बहनों, नमस्कार। भाइयों, अगर आपके गैस बन रही है पेट में, अगर आपके खाना नहीं पच रहा है या फिर भूख ही नहीं लग रही है, बहुत से ऐसे लोग हैं कि खाना खाने बैठते हैं तो उनकी भूख बहुत बढ़ी हुई होती है, उनको ऐसा लगता है कि चार छः रोटी खा लेंगे, लेकिन जैसे ही वो खाना खाने बैठते हैं तो एक आधी रोटी खा के खड़े हो जाते हैं, उनका मन नहीं करता। लॉस ऑफ एपिटाइट जिसको बोलते हैं, लॉस ऑफ एपिटाइट हो जाता है उनके, यानी भूख की कमी हो जाती है। जैसे ही खाना खाने बैठेंगे तो अरुचि हो जाएगी खाने से, खाना चाहे कितना ही अच्छा हो। तो ऐसे जो मरीज हैं उनके लिए मैं आपके लिए तीन नुस्खे ऐसे देने जा रहा हूँ कि अगर आप करोगे तो दूसरे ही दिन से आपकी भूख डट के लगने लग जाएगी और पाँच सात दिन ये नुस्खा करोगे तो आप चार गुना भोजन तक करने लग जाओगे। जो भूख आपकी ख़त्म हो चुकी थी वो दूरी हो जाएगी आपकी और लॉस ऑफ एपिटाइट ख़त्म होके और आपकी भूख इतनी बढ़ जाएगी, हाजमा इतना बढ़ जाएगा कि आप पूछो मत। आपकी अगर कब्ज़ रहती है, कब्ज़ दूर हो जाएगी। अगर खाने के बाद में खट्टा पानी मुंह में आता है या खट्टी डकारें आती है तो वो भी ठीक हो जाएगी। तो ऐसे के लिए आपको मैं बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है, इतनी सी अदरक ले लेना है, इतना सा टुकड़ा अदरक का ले लेना है, यानी आधा पौना इंच का टुकड़ा अदरक का ले लेना है और उसको कूट के और 100 ग्राम पानी के अंदर डाल के उसको बॉईल करना है। साथ में सेंधा नमक जो आता है वो आप दो तीन चुटकी उसमें सेंधा नमक डाल लेना और बॉईल करते करते जब 50 ग्राम रह जाए तो इसको उतार के छान के और जैसे हम चाय पीते हैं घूंट घूंट करके, आप इसको घूंट घूंट करके चाय पीना और फिर देखना कि पहली बार में आपको भूख बढ़ी हुई नज़र आएगी। जहां आपको एक रोटी खाने पे ही भूख ख़त्म हो जाती थी, आप पहली बार में आप दो रोटी खा लोगे और इसको लगातार कुछ दिन करोगे तो आपकी ये कमी दूर हो जाएगी। दूसरा आपको फिर बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है, ये नहीं कर सकते तो आपको क्या करना है कि अजवाइन ले लेना है और अजवाइन को लेकर के और उसमें अजवाइन जैसे 200 ग्राम अजवाइन ले लिया, उसके अंदर आपने इतने नींबू निचोड़ने हैं कि पूरी अजवाइन भीग जाए।
नींबू निचोड़ के हुए उस पूरी अजवाइन को भिगो लेना और रात भर के लिए छोड़ देना। दूसरे दिन फिर वो अजवाइन में पूरे नींबू का पानी अजवाइन के अंदर सोख लिया जाएगा तो उसको छाया में सुखा लेना। जब अच्छी तरह सूख जाए तो इसको बाद में मिक्सी में पीस लेना और पीसते वक्त इसके अंदर पाँच ग्राम हींग डाल देना। पाँच ग्राम शुद्ध अच्छी हींग डाल देना और इसको पीस कर आप इसको खाना खाते वक्त एक एक चम्मच सुबह शाम लेना और फिर देखना आपके पेट संबंधी कोई भी बीमारी है, चाहे कब्ज है, चाहे आपकी आंतों में गुड़गुड़ हो रही है, चाहे आपको भूख नहीं लग रही है, भूख से अरुचि है, या फिर खाना खाने के बाद में गैस बन जाती है, पेट में अफारा सा आ जाता है, ये सब आपका रोग दूर हो जाएगा। बहुत ही सुपर तीसरा नुस्खा है, बहुत ही सुपर नुस्खा जो आपको बताने जा रहा हूँ। आपको क्या करना है कि जीरा ले लेना है पचास ग्राम, पच्चीस ग्राम आपको काली मिर्च लेना है और पच्चीस ग्राम ही आपको सेंधा नमक लेना है। जीरे को हल्का सा भूनकर, यानी बिल्कुल ही हल्का हल्का रोस्ट करना है, ज़्यादा जला नहीं लेना है। और फिर इन चीज़ों को पीस लेना है और पीसते वक्त इसके अंदर पाँच ग्राम हींग मिला लेना और फिर अच्छी तरह से पीस कर पाउडर बन जाए तो डिब्बे में डालकर रख लेना। अब आपको क्या करना है, खाना खाने से सिर्फ आधा घंटा पहले इसकी एक चम्मच लेकर और एक गिलास पानी के अंदर डालकर अच्छी तरह घोल लेना, ये जलजीरा की तरह बन जाएगा और इसको पी लेना। आधा घंटा नहीं बीतेगा कि आपको टूट कर भूख लगेगी, इतनी अच्छी भूख लगेगी कि आप जितना खाना खा रहे थे उसका दुगना खाना पहली खुराक में खाना शुरू कर दोगे। तो सुबह शाम इसको आप तीन चार दिन लेंगे तो इतने में आपकी डटके खुल के भूख लगने लग जाएगी और आपके न कब्ज रहेगी, न आपके गैस बनेगी, न कोई पेट संबंधी बीमारी रहेगी। तो आप इस नुस्खे को करना। मिलेंगे जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।